आज की दोर में जब किसान खेती छोड़ के नौकरी के पीछे भाग रहा है वहाँ पे राकेश शिहाग अपने 40,000 वाला नौकरी छोड़ के खेती शुरू किये हैं लेकिन किसान खेती छोड़े भी क्यों ना क्योंकि आज कल की किशानी में जहाँ पेस्टिसाइड और फटिलाइजर में लागत बढ़ता जा रहा है वहाँ पे आमदानी घर्टा जा रहा है उसी समय में राकेश सिहाग अपनी 9 एकर जमिन से सालाना 40-50 लाग रुपे कमा लेत हैं तो आएए जानते हैं कि राकेश सिहाग की इस सफलाता की पीछी राज क्या है किस विधी से ये इतना आमदानी कर रहे हैं आएए उनसे सिधित तरह से बात करते हैं ये हैं हरियाना के फतिहाबाद जिले के बैजरपुर गाओं के राकेश सिहाग राकेश सिहाग पांस साल पहले अपने सिविल इंजिनेरिंग कोर्स करके जॉब जो 40,000 रुपे मिल रहा था महिना उसको छोड़के किसानी कर रहे हैं पहले तो ये अपने पारंपरी खेती कर रहे थे जिसमें इनको कुछ ज्यादा फाइदा हुआ नहीं क्योंकि पारंपरी खेती में कितना सक दवाईया और फटिलाइजर इस सब में इतना खर्चा हुआ फिर दो साल पहले डक्टर रामकुमार खर्ब ने इनको जीरो बजट खेती अपनाने का सला दी फिर क्या था इनका खर्च कमता गया और आयो बढ़ता गया तो आई ये डारेक्ट राकेश जिससे जानते हैं उनके बारे में मैं राकेश याग गाउं बैजलपूर का रहने वाला हूं और पिछले पांच साल से लगवग जो केमिकल खेती कर रहा था पहले जिससे हम बागवानी या सबजी या जो भी करते थे उसमें खर्चा बहु जादा था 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 एक्सपैंस एक्सपैंस जादा उन्हें कान अमा इस डी कंपोजर या घंजी वामरित जैसे प्रोड़क्ट हमने स्टाट किए सब से पहले जिससे हमें क्या हुआ उपज में तो कमीनिया बल्कि हमें उपज में वरिद्या साथ-साथ-साथ खेती का खर्चा या लागत है वह बहुत ही कम होगया सब से पहले हमने जीवामरित से स्टार्ट किया जिसके लिए हमें बजार से तो कुछ भी समान लेना ही नहीं पड़ता है जो कि हमें बिल्कुल उप्रा करती किया कि किसान के घर से जो समान आता है उसी से हमने स्टार्ट की सबसे पहले जीवामरित बनाया हमने जिससे हमारी फसल की बढ़वार में कोई भी कमीनियाई इसके साथ साथ एमें एक फाइदा और हुआ कि जो सबजी है या फल है उसके सवाद में ही फरका है इसके साथ साथ बजार में इसके मांग बढ़ी है जो जीवामरी तोर इससे यूज करते हैं इसके लिए हमने क्या है कि जैसे फसल में कोई फंगी साइड या वो उ तो आपने सुना इनका सफलता का राज है जिबामृत, तो आएए आज सेकते हैं जिबामृत किस तरह से बिना खर्च में या बहुत कम खर्च में बना सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले चाहिए गोमाता का गोमुत्र, दस लिटर गोमुत्र, आप एक 12 लिटर प्लास्टिक ड्रम में 10 लिटर गोमुत्र लिजिए, उसके बाद उसमें फ्रेस पूरा ताजा 10 किलो गोवर डालिए उसके उपर, कोई भी देशी गाय का गोवर हो तो सबस उसमें डालना है, तो बेशन इसमें आप पूराना जो खराब बेशन भी ले सकते हैं, खराब मतलब जो नीचे गीरा हुआ हूआ है और उसमें एक किलो गूड तो सबसे अच्छा होता है, जो और गानीक गूड होता है, देसी गूड होता है, क्योंकि दुकान में जो साइड यूज ना हुआ हो या फिर किसी तरह का फर्टिलाइजर यूज नहीं हुआ हो सबसे अच्छा माना जाता है नी पीपल या बर्गत की पेड के नीचे का मिट्टी आप इसमें डालेगे तो उसमें जो बहुत हमको जो लाब पहुचाने वाले जिवाणू होते हैं उनके संख्या बहुत ज्यादा होता है तो ओ जिवाणू ये जिवामृत में अपने आपको बहुगुना कर लेते हैं तो इसमें आपको आधा किलो या से चलाने से क्या होता है वो गूड बेशन और गोवर और गोमुत्र मिट्टी के साथ मिलके यहां पर जिवानू तयार होंगे इसमें डादेक्स सुर्य करोशनी नहीं पढ़ना चाहिए आप पेड के नीचे रखे और इसके उपर इस तरह से कभर करके रखे जिससे की डाद आएक सनलाइड ना पड़े तो गर्मी के दिनों में यह साथ से आठ दिनों में तयार हो जाता है और सदी होग में यह 12-15 दिनों में तयार हो जाता है तो चलिए हम इसमें पानी मिला देते हैं पुरा ड्रम भर के पानी मिला लेंगे तो इससे 200 लिटर जिवामुत्र तयार ह जाएगा जो कि आपको एक एकर जमीन में यह सफिसेंड है इसको डालने से एक एकर जमीन में आपका ओधो में न्यूट्रिशन मिल जाएगा तो इस तरह से आप गोबर गोड़ गोमुत्र और जो बेशन हमने डाला और उसमें जो मिट्टी डाला है यह सब को चलाते रहना एको प्रयोक किस तरह से करना है प्रयोक कंने का बिदी बहुत ही असान अगर आपके यहां कर दिप विरिगेशन के पहले जहां पर पानी छोड़ते हैं, वहां पर आप इसको मिला सकते हैं, लेकिन वहां पर अगर मिलाएंगे तो इसको आपको सूती कबड़ से छान लेना पड़ेगा, और इससे दूसरा भी एक बिदी है, अगर आप ऐसे खुले में पानी दे रहे हैं, आपने खेतों में सिचाई कर रहे हैं, वहां पर एक डब्बे में या ड्रम में जिबामृत को डाल के रखिए, और एक छोटे से पाई में आप पानी के धार के साथ इसको मिला दीजिए, अभी हम आपको दिखा रहे हैं किस तरह से आपको जिबामृत को पानी में मिला के छोड़ना है, जब के खेतों में जिबामृत हर पोधे के नीचे पहुंचता जाएगा, तो यह है राकेश जी का सफलता का राज, तो आप भी अपने घर में, अपने खेतों में, अपने फार्म हाउस में, जिबामृत का बहुत आसानी से आप त्यार कर सकते हैं, और इसको अपने खेती में ज् तो एक एकड से स्टार्ट की ती वह हमने बढ़ा कर दिये इसमें हम छे कड में तो बाग जो है हमारा वो पूरून उर्प से जैवाम्रitt गंजीवाम्रitt और वेस्टी कमबोजरिया नहीं कहें कि प्राकरतिक तरीके करें इसके साथ इन्हें बाग में शाल ऑर मिंजीशार लगाते हैं जिसमें दो एकड में बहु नहीं टालने जिस बjekातांऊ लोकी होगी, करेला हो घया, तोरी हो गी, इससे करते हैं,वो पुर्ण रूप से हम प्राकरतिक तरीके से करते हैं, यून जावीज तरीके से करते हैं, इसमें हम कोई भी उखाद या या कहां कि सपरे या कुछ भी नहीं डालते हैं जो की नेले कार हभा है। है कि अपने पोड़ना जिसके सब्सक्राइब करहते हैं जिसे हमें न इसनक के घ्र कहेंगे कि लोग प्राकर्टिक मलग क्या कि उत्पादन हो ही नहीं रहा प्राकर्टिका डिमांड तो बहुत है इसकी बजार में पर उत्पादन होता नहीं इसलिए इस मतलगी लाए तो इसका विकलप नहीं कहां से लाएं इस जिससे हमारे सब्जियों के फलों के सब के बहु से तीन गुना बढ़ गी है और खर्चा मारा बिल्कुल भी जीरो हो गया है जिसके कि जीरो अबजेट फार्मिंग से में बहुत बहुत फाइदा हो तो सब भी किसान भाइयों से मपील करेंगे कि रसाइनी खेती या कहें कि केमिकल खेती को छोड़ के प्राकरती खेती अपना अपनी नोकरी को छोड़ के जहां पे वो सालाना 5 लाग रुपए कमा रहे थे आज की तारीक में वो 50 लाग रुपए कमा रहे है तो इस तरह से जो संपन्द्र ब्यप्ति हैं अपने पास जमिने उनके पास वो नोकरी के पीछे ना भागे और अपना खेती सुरु कर सकते है तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो हमारे चैनल जैक अब आल्टेर्स को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल बटन है उसको आप दबा दीजिए जिससे आपको हमारा नया वीडियो आती ही एक बटन चला जाएगा